चिकन स्टू बनाने जा रहे हैं। दो प्याजा भी कहते हैं उसको। उसमें चिकन लिए हैं, प्याज है, चार बड़ा प्याज है। इसमें ये धनिया पाउडर, चिली फ्लेक्स, जीरा पाउडर, हल्दी, जीरा, गोल मिर्च, चार इलायची, चार पांच लौंग, थोड़ा सा दालचीनी। ये कोई भी चिकन या मीट मसाला आप ले सकते हैं। और इसमें लहसुन, अदरक, हरी मिर्ची पीस के रखा हुआ है। सबको मिला के आपको दिखाते हैं क्या करना है। इसमें प्याज डालेंगे पहले। आधा किलो चिकन है जिसमें हम चार बड़ा बड़ा प्याज डाले हैं। ये खड़ा मसाला, उसके बाद ये सब जो मसाला है सब डाल देंगे। लहसुन अदरक का पेस्ट, नमक स्वाद अनुसार, ये इसमें मस्टर्ड ऑयल डाल रहे हैं दो चम्मच बड़ा चम्मच से, और सारे को मिला लेंगे। अब अच्छे से मिला देंगे। इसमें पानी नहीं डालना होता है, इसको ऐसे ही कढ़ाई में आप डाल दीजिए, चाहे कुकर में डाल दीजिए, और इसमें से खुद पानी निकलेगा। और सिम पर बनाइए, इसमें से इसका पानी खुद निकलेगा और उसी में पक जाएगा चिकन, और बहुत टेस्टी बनता है। कभी भी आप बना सकते हैं इसको, वो बहुत ही टेस्टी, कोई भी बना सकता है इसको। जो बिगिनर है वो भी बना सकते हैं चिकन। आप इसमें सारा मसाला डाल करके इसको डाल देना है। सारा मसाला मिल गया है, अब इसको हम कढ़ाई में डाल देंगे। इसमें थोड़ा दही डालेंगे, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसको भी अच्छे से मिला देंगे।
इसमें टमाटर भी आप डाल सकते हैं, आप हरी मिर्ची काट के डाल सकते हैं, आपको जो अच्छा लगे वो डाल सकते हैं। दही से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। आप ट्राई ज़रूर कीजिए। और भी रेसिपी मेरे चैनल पर दिए हुए हैं, veg non veg, South Indian, North Indian, snacks, drinks, salad सभी के डले हुए हैं, आप जाके देख सकते हैं। और प्लीज़ प्लीज़ SUBSCRIBE और कमेंट जरूर कीजिए। आप देख लेते हैं लेकिन SUBSCRIBE नहीं करते। प्लीज़ आप ही के प्यार से हम आगे बढ़ेंगे, आप प्यार दीजिएगा तभी बढ़ेंगे आगे। चलिए SUBSCRIBE जरूर कीजिए। Thank you. कढ़ाई गरम हो गया है, इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे कि नीचे चिपके नहीं, इसलिए बस इतना ही तेल डालेंगे, एक चम्मच। तो इसको पूरा में फैला देंगे इस तरह करके। काहे कि इसमें पानी नहीं डाल रहे हैं क्योंकि इसीलिए इसमें थोड़ा तेल डाल दिए कि गरम कढ़ाई में चिपकेगा नहीं। तेल गरम हो जाता है कढ़ाई का, उसके बाद इसको हम डाल देंगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे पलट पलट के। जब पानी छोड़ देगा तो इसको आराम से पकने देंगे। तेल गरम हो गया है, अभी ये सारा डाल देंगे इसमें। अभी इसको सिम करके हम ढक देंगे।
पकने देंगे, फिर इसमें से पानी निकलेगा। फिर एक बार चला उलट पलट के उसको अच्छे से पकने देंगे। देखिए कितना पानी छोड़ दिया है ये, इसमें पानी नहीं भी डाले तो पानी छोड़ दिया है ये पूरा। इसी में ये पकेगा अच्छे से। थोड़ा उलट पलट देते हैं, प्याज भी गल जाएगा पूरा आराम से। देखिए सब प्याज गल गया है, अच्छे से पक गया है, एकदम चिकन पक गया है पूरा। और ये आपको कर इसमें रस बनाना है तो थोड़ा पानी डाल, गर्म पानी थोड़ा सा डाल सकते हैं, नहीं तो ऐसे एज it is ऐसे ही खा सकते हैं आप। बहुत अच्छा बन, बना है, आप भी बनाइए, खाइए, शेयर कीजिए, SUBSCRIBE कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए कि मेरा रेसिपी कैसा लगा आपको। और भी रेसिपी मेरे चैनल पर veg, non veg, South Indian, North Indian, salad, drinks, chutney सभी के डले हुए हैं, स्वीट सभी के डले हुए हैं, आप देख सकते हैं जाके। देखिए चिकन एकदम पक गया, बिल्कुल पक गया। देखिए स्टू बन के तैयार हो गया, खाने के लिए रेडी है। आप भी बनाइए, खाइए, शेयर कीजिए, SUBSCRIBE कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए कि मेरा रेसिपी आपको कैसा लगा। Thank you.